हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। विनोबा भावे ने यूजी semester 6 का ऑनलाइन परीक्षा प्रपत्र का नोटिस जारी किया है, जो कि 2019 से 22 सेशन के विद्यार्थियों के लिए है। आगे के डिटेल्स मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले हम देखेंगे semester 6 का 2019 से 2022 सेशन का ऑनलाइन कब से कब तक होने वाला है। तो आप सभी ऑनलाइन फॉर्म्स 13 तारीख छठा महीना 2022 से भर सकेंगे और इसका लास्ट डेट 20 तारीख छठा महीना 2022 है। 20 जून 2022 तक आप फॉर्म को भर सकते हैं बिना किसी परीक्षा दंड के। उसके बाद इसमें कुछ नोट दिया हुआ है जो कि मैं आप सभी को पढ़ के समझा देता हूँ कि कौन-कौन से विद्यार्थी semester 6 का फॉर्म भर पाएंगे और कौन-कौन से नहीं भर पाएंगे, उनके लिए कुछ नोटिस दिया हुआ है। तो सबसे पहला, नामांकन तिथि से 6 वर्ष बीत जाने के बाद परीक्षा प्रपत्र नहीं भर पाएंगे। वैसे विद्यार्थी जो कि नामांकन जब हुआ हो और उनके 6 वर्ष बीत जाने के बाद वो परीक्षा पत्र नहीं भर पाएंगे। दूसरा दिया हुआ है, semester 6 2020-22 की प्रायोगिक परीक्षा जुलाई 2022 के प्रथम सप्ताह में होगी, जिसके बाद थ्योरी की परीक्षा होगी। तीसरा में, जो विद्यार्थी सेमेस्टर 1 से 5 तक पास या प्रमोटेड हैं, सिर्फ वही semester 6 का फॉर्म भर पाएंगे। चौथा नंबर में, जो परीक्षार्थी semester 6 की आंतरिक परीक्षा में अनुपस्थित है वे नहीं भर पाएंगे। उसके बाद पांचवा में आप सभी को दिया हुआ है कि semester 6, ये ये पॉइंट आप सभी अच्छे से समझेंगे कि आपको कितने का चालान करना है। तो 5 नंबर में स्नातक पाठ्यक्रम हेतु परीक्षा शुल्क 650, यानी कि यूजी के जो भी है विद्यार्थी वे 650 रुपया आपका परीक्षा शुल्क लगेगा। और मूल प्रमाण पत्र, ठीक है, जो डिग्री सर्टिफिकेट होता है और आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट, उसका 750 रुपया लगेगा। और टोटल मिला के आप सभी को 1400 रुपये देने होंगे। ऑनलाइन के टाइम आप सभी को 1400 रुपया भरना है। उसके बाद वोकेशनल कोर्स के लिए परीक्षा शुल्क है 1550 और मूल प्रमाण पत्र 750 रुपये ऐड करके आप सभी को 2300 रुपये का ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा। 7 नंबर में एक्स कैंडिडेट जो पूर्व में प्रोविजनल और डिग्री सर्टिफिकेट की राशि जमा नहीं किए हैं वह यह राशि जमा कर सकते हैं। 8 में विद्यार्थी परीक्षा प्रपत्र भरते समय DSC 3 and DSC 4 स्पष्ट रूप से उल्लेख करेंगे। DSC 3 में आप सभी का जो पेपर होगा और 4 में जो पेपर होगा उसे अच्छे से आप लोग को भरना है।
उसके बाद आप सभी को दिया हुआ है, जो विद्यार्थी कोर परीक्षा में अनुत्तीर्ण है उन्हें सिर्फ कोर परीक्षा देनी होगी। जो विद्यार्थी डीएससी में अनुत्तीर्ण है उन्हें डीएससी की परीक्षा देनी होगी। मतलब कि जो भी कोर सब्जेक्ट में पिछले बार फेल होंगे या फिर प्रमोट हुए होंगे तो उनको कोर परीक्षा ही देना है, और जो डीएससी में प्रमोट होंगे पिछले वर्ष semester 6 में उन्हें डीएससी के ही एग्ज़ाम देना है, अदरवाइज़ दूसरा एग्ज़ाम कोर का नहीं देना है। उसके बाद टेंथ नंबर में बीए बीएससी बीकॉम जनरल परीक्षा के लिए सेक एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट विषय अनिवार्य है, जो कि आपका सेक पेपर जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट विषय अनिवार्य है, उनको लेना होगा। उसके बाद ग्यारह नंबर में ग्यारह नंबर में आप सभी को ऑनलाइन मोड का वेबसाइट दिया हुआ है V B U dot univ dot in और W W dot V B U dot A C dot in के थ्रू भरा जाएगा, जिसमें अगर आप सभी क्रिएट नहीं किए होंगे तो क्रिएट कर लेना है। और इससे रिलेटेड आप कैसे फॉर्म भरोगे उसका वीडियो चैनल पर डाला हुआ है। और अगर आप लोगों को फ्रेश वीडियो चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, मैं semester 6 का एक फ्रेश कैसे फॉर्म भरता है उसका वीडियो बना के डाल दूँगा। बाकी आप सभी को फॉर्म भरते टाइम किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप इन दो नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। ये ऑफिशियल नोटिस में ये दोनों नंबर आप लोगों को दिया गया है। और इसका अगर पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो आप लोग हमारे पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।